साथ्योद चोकिदार के इस खोफने ही काले धन और ब्रसाचार के खिलाफ जो कारिवाई हो रही हैं किस तरह देश की सियासत बदल रही हैं ये भी आप देख रहे हैं इन दिनों भारतिय राजनिति की किहास के एक असपल प्रयोग को महा गठवन्दन के नाम से प्रतारिप करने का बियान चल रहा है जिन दलों का जन्म कॉंग्रेस और कॉंग्रेस की कार संस्कृति के विरोध में हुआ जो उस जमाने में कॉंग्रेस के तोर तरीकों को बरदास नहीं कर पाए कि वही विरोधी दल कि आज एक जूठ हो रहे हैं है सोचिये उस जमान में जब कॉंग्रेस इतनी करत में भी नहीं थी कि तब उन्होंने कांग्रेस को च्छोड़ा और क्रेस के सामने कड़े हुए थे अब आज जब कांग्रेस रसाताल में है व्रश्टाचार में डुबी हुई है उसके बड़े बड़े नेता जमानत पर है तो यह कॉंग्रेस विरोध में जन्मे हुए दल कॉंग्रेस के सामने जाकर सरेंडर कर रहे हैं जिस मतदाता ने आपको इसलिए उरजा दी कि आप कॉंग्रेस का एक विकल्प बनेंगे आज उसी मतदाता को दोखा देने का प्रयास किया जा रहा है और अभी कुछ दिन पहले इस गटबंदन का टेलर भी बहार आया है आपने देखा होगा तेलंगणा में गटबंदन का पराजय हो गया बुरी तरह पराजय हो गया और करनाटक में जहां गटबंदन की पहली सरकार बनी है वहां के मुख्यमंत्री क्या कह रहे हैं करनाटक के मुख्यमंत्री जो गटबंदन की सरकार के मुख्यमंत्री है अभी तो कुछी महिने हुए हैं और ऐसे परेशान ऐसे परेशाने वो कह रहेंगे कि उन्हें मुख्यमंत्री के बजाए एक क्लर्क मात्र बना करके रख दिया गया है राजस्तान मदर प्रदेश में अब दो टूक इस बारे में बात हो रही है कि सरकार चलानी है तो पहले ये केस वापिस लो डिगना केस फापाइस लो फनाना काम पुर करो तब सरकार चला पाओगे ये चालू हो गया है अभी तो ये ट्रेलर है राजनीती पर की जाती है भाईयों भेनों राजनीती विचार पर की जाती है राजनीती गढ़ बंदन वीजन पर बनते हैं बिगड़ते हैं लेकिन ये पहला आवसर है जब सिफ एक व्यक्ति के विरोध में सब एक जूट हो रहे हैं साथियों ये सारे मिलकर इनका इरादा क्या है ये बात हमको समझनी है और गर गर जाके समझानी है ये सारे मिलकर अब देश में एक मजबूर सरकार बनाने में जुट गए हैं वो नहीं चाहते हैं कि देश में मजबूत सरकार बने और उनकी दुकान फिर बंद हो जाए वो मजबूर सरकार चाहते हैं ताकि प्रस्टाचार कर सके इस देश का नागरिक मजबूत सरकार चाहता है ताकि व्यवस्ता में प्रस्टाचार को खत्म कर सके वो मजबूर सरकार चाहते हैं ताकि अपने परिवार का अपने रिस्तेदारों का बना कर सके देश मजबूत सरकार चाहता है ताकि सबका साथ सबका विकास हो सके वो मजबूर सरकार चाहते हैं ताकि रक्षा सौदों में दलाली खाई जा सके हिंदुस्तान मजबूत सरकार चाहता है ताकि देश की सेना की हर जरूरत तो पूरा कर सके वो मजबूर सरकार चाहते हैं ताकि किसानों की कर्ज माफी में भी गोटाला कर सके हम मजबूत सरकार चाहते हैं ताकि देश के किसानों को ससक्त कर सके वो मजबूर सरकार चाहते हैं ताकि यूरिया गोटाला हो सके चीनी गोटाला हो सके देश मजबूत सरकार चाहता है ताकि किसानों को समाई पर खाद मिले अपनी फसनों का उचित दाम मिले वो मजबूर सरकार चाहते हैं ताकि फिर कॉमन वेल जैसे गोटाले हो सके भारत मजबूत सरकार चाहता है ताकि अपने बच्चों को इमानदारी और पारदर्सिता के साथ खेल की दुनिया में आगे बढ़ा सके उन्हें आधुलिक सुविदा दे सके वो मजबूर सरकार चाहते हैं ताकि तूजी जैसे गोटाले फिर हो सके देश मजबूत सरकार चाहती हैं ताकि देश का हर व्यक्ति डिजिटल इंडिया मिशन का लाप उता सके वो मजबूर सरकार चाहते हैं ताकि अंतरिक्स कंपनियों में भी गोटाला कर सके हम मजबूत सरकार चाहते हैं ताकि देश गगनियान की सफलता का गवरवगान करे वो मजबूर सरकार चाहते हैं ताकि खदानों की निलावी में करोरों की लूट कर सके हम मजबूत सरकार चाहते हैं ताकि खदानों से जो कभाई हो रही है उसका लाप अपने आदिवासी भाई बेहनों को मिले वो मजबूर सरकार चाहते हैं ताकि स्वास्त सेवा में गोटा ला कर सके एंबुलन्स की खरिजी में गोटा ला कर सके हम मजबूर सरकार चाहते हैं ताकि आईश्मान भारत योजना के तहट दस करोड परिवारों को मुप्त इलाज दे सके साथ यों उनका रास्ता दलों को जोड़ना है हमारा रास्ता हर हिदुस्तानी के दिलों को जोड़ना है वो अपने हिद के लिए मजबूरी का गठवंदन चाहते है हम देश हिद में संगरन की मजबूती चाहते है भाजपा वो पार्टी है जिसका जन्मा सिद्धान्तों के आधार पर हुआ जो संगरन के आधार पर आगे बड़ी जन्हित के लिए संगस करती रही और जन्जन के आशिरवात से सत्ता को सेवा का माध्यमबरा समर्प्रभाव से कार कर रही